दोस्तों, आज मार्केट में गिरावट देखने को मिली, क्या ये गिरावट नेक्स्ट वीक भी कंटिन्यू रह सकती है? क्या यहाँ पे बुल रैली पे फुल स्टॉप लग गया है? पुट बाय करने का सही मौका है? एवरीथिंग डिटेल में बात करेंगे, आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। सबसे पहले बात करना चाहूंगी nifty के बारे में। ये nifty का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है और यहाँ पे देख सकते हैं आज एक बियरिश कैंडल फॉर्म हुआ है। बियरिश कैंडल क्या इंडिकेट कर रहा है कि आज मार्केट में गिरावट देखने को मिली। ओके, अब आपको ले चलते हैं स्मॉल टाइम फ्रेम पे और यहाँ पे और भी क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों इसने क्या किया, फिफ्टी टाइम फ्रेम पे देखिएगा आप, तो पहले मार्केट गैप ओपन हुआ था, थोड़ा सा अपसाइड मूव दिखाया, बट उसके बाद यहाँ पे एक सेलिंग पैटर्न फॉर्म किया इवनिंग स्टार। जैसे इवनिंग स्टार पैटर्न फॉर्म हुआ आप देख सकते हैं गिरावट कंटिन्यू, ठीक है, ये जो गिरावट थी कंटिन्यू रही और यहाँ पे बहुत अच्छा लगभग 120-30 पॉइंट के आसपास की गिरावट देखने को मिली। ओके, इसलिए बार-बार कहते हैं आप लोगों से, मार्केट आपको मौका देता है, होल डे में कभी ना कभी ये मौका देगा, ठीक है। देख सकते हैं क्लियर इसने मौका दिया सेलिंग का और बहुत अच्छी गिरावट देखने को मिली। bank nifty वन वे क्या था, निगेटिव था, जिसकी वजह से क्या हुआ, आज nifty में भी गिरावट देखने को मिली। आईटी मॉर्निंग में बुल, बुलिश था, बट बाद में आईटी भी वीक हो गया था, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा बात करना चाहेंगे नेक्स्ट वीक nifty किस तरीके का मूवमेंट दिखा सकता है। तो देखिए इसने क्या किया है, फोर टाइम फ्रेम पे again again same evening star pattern form किया है। इवनिंग स्टार पैटर्न क्या होता है, इसके फॉर्म होने पे मार्केट में किस तरीके का मूवमेंट देखने को मिल सकता है, मीन्स कि मार्केट में गिरावट होती है या एक अपसाइड मूव क्या होता है, ये आपको जानना है तो आप इसके लिए फुल वीडियो देख सकते हैं, ठीक है, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। Okay, according to this pattern यदि नेक्स्ट डे क्या होता है दोस्तों, इस कैंडल का लो ब्रेक करता है, लो की बात करेंगे तो यहाँ पे 23,986 क्या है, 23,986 का लो है। यदि ये लो ब्रेक होता है, मीन्स कि कोई भी कैंडल आता है और इस लो को ब्रेक कर देता है, देन यहाँ से nifty का जो ट्रेंड है वो हो जाएगा बियरिश और एक गिरावट देखने को मिल सकती है। डाउन साइड nifty 23,800 तक का लो दिखा सकता है, मीन्स कि यहाँ से 200 पॉइंट नीचे ही आ सकता है, ठीक है। इसके लिए इसको कंटिन्यू 24,000 के नीचे रहना होगा। यदि 24,000 के ऊपर रहता है, इस लो को ब्रेक नहीं करता है, तो फर्दर यहाँ सब साइड मूव भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। इसलिए जब भी आप ट्रेड, ऐसा है कि मार्केट ओपन हुआ और सीधा इसमें सेल साइड का ट्रेड बना लेते, नहीं, ट्रेड कब करना है, जब कंफर्मेशन मिले थे। आज आप देख सकते हैं bank nifty में बहुत देर के बाद कंफर्मेशन आई थी फर्स्ट टाइम फ्रेम पे, जो कल के वीडियो मैंने बताया था। कंफर्मेशन के बाद वहां से एग्जैक्टली 500 पॉइंट की गिरावट उसने दिखाई, ठीक है। तो विदाउट कंफर्मेशन हमें ट्रेड नहीं बनाना है। यदि लो ब्रेक होता है तो सेल करेंगे, लो ब्रेक नहीं होता है 24,000 के ऊपर सस्टेन करता है तो फिर वहां पे आप बाय साइड का भी ट्रेड बना सकते हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे बात करना चाहूंगी bank nifty के बारे में। तो bank nifty कल मैंने क्या कहा था bank nifty के लिए, यहाँ पे भी क्या था, इवनिंग स्टार पैटर्न।
और क्लियरली था यदि इस कैंडल का लो ब्रेक होता है तो यहाँ से bank nifty 52,200 तक का लो दिखा सकता है। मीन्स कि 500 पॉइंट का हमने टारगेट दिया था according to evening star pattern. और जैसे लो ब्रेक हुआ आप देख सकते हैं इसने जो लो लगाया है आज वो दोस्तों 52,243 का, मीन्स कि टारगेट इसने दे दिया। ओके, तो चार्ट सब कुछ आपको पहले ही बोल देता है, आपको चार्ट को रीड करना आना चाहिए, ठीक है। आप लोग क्या करते हैं ना, मतलब ब्लाइंडली कहीं पे पुट बाय कर लिया, मार्केट नीचे गिर रहा है पुट बाय कर लेते हैं, मार्केट ऊपर जा रहा है कॉल बाय कर लेते हैं, ऐसे नहीं होता, इसलिए आपको नुकसान होता है, इसलिए आपको लॉस होता है। चार्ट जो बोलेगा आप चार्ट को भगवान मानिए, चार्ट जो बोलता है आप वैसे ट्रेड कीजिए, डेफिनेटली दोस्तों पैसे बनेंगे, ब्लाइंड ट्रेड मत कीजिए, ठीक है। चलिए अब थोड़ा सा बात करना चाहूंगी डेली टाइम फ्रेम पे। देखिए इसने क्या किया है, अगेन डेली पे भी सेलिंग पैटर्न फॉर्म किया इवनिंग स्टार। क्या है evening star? According to this pattern यदि इस कैंडल का लो ब्रेक होता है, लो की बात करेंगे यहाँ पे, तो 52,243 कितना है, 52,243 का लो है। यदि ये लो ब्रेक होता है तो फर्दर यहाँ से 900 से 1000 पॉइंट के आसपास का गिरावट देखने को मिल सकती है, ठीक है। कहाँ है देखिए 52,243 है ना, यहाँ से ये 51,200 तक आ सकता है। स्लोली पहले आएगा 51,500 और फिर ये 51,200 भी आ सकता है according to this pattern. Okay, तो यहाँ पे भी हमें सेल में ट्रेड कब बनाना है, यदि लो ब्रेक होता है देन आफ्टर कंफर्मेशन, यदि कंफर्मेशन मिल जाती है तो यहाँ से ट्रेंड चेंज हो जाएगा, बियरिश ट्रेंड हो जाएगा। और बियरिश ट्रेंड में क्या स्ट्रेटजी यूज करते हैं, सेल ऑन राइज। जब जब आपको ऊपर मिलेगा नियर डिस्टेंस तो वहां पे आप शॉर्ट सेल का ट्रेड बना सकते हैं, बट कब, आफ्टर कंफर्मेशन। ओके, आगे बात करेंगे कुछ स्टॉक के बारे में। जैसे आज हमने इंट्राडे में आपको बताया था एशियन पेंट के बारे में, जिसमें बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। ओके, बट उससे पहले आप लोगों को बोलना चाहूंगी, यदि आप लोगों को लाइव मार्केट अपडेट चाहिए, जैसे आज हमने एशियन पेंट हो, सेंसेक्स, nifty सभी का चार्ट सेंड किया था, जैसे पैटर्न फॉर्म हुआ फोटो क्लिक करके आप लोगों को सेंड कर दिए थे। तो आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे nivesh academy ऑफिशियल चैनल है, यहाँ देखो हमने सेंड कर दिया था, ठीक है। इससे क्या होता है ना, आपको हेल्प मिल जाता है लाइव मार्केट में, ठीक है। तो आप चाहें तो इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, nivesh academy ऑफिशियल। ओके, यहाँ देखिए nifty फिफ्टी मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट है, जैसे फॉर्म हुआ हमने सेंड कर दिया और आप इस पे या ट्रेड बनाए होंगे या लर्न किए होंगे, ठीक है, देख सकते हैं। एशियन पेंट दोस्तों, आज एशियन पेंट जो मैंने सेंड किया था मॉर्निंग में, मॉर्निंग में एशियन पेंट में क्या था, ओपन लो से 915 में एशियन पेंट ने लगभग बात करेंगे तो 70-80 पॉइंट के आसपास का अपसाइड मूव दिखाया गैप थ्योरी के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इस तरीके का आपको अपडेट मिलते रहता है। देखिए सेंसेक्स 30 मिनट में भी पैटर्न फॉर्म किया था, बहुत अच्छी गिरावट देखने को मिली थी, तो आप इसको चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे बात करना चाहूंगी एक्सिस बैंक के बारे में। ओके, एक्सिस बैंक में भी देख सकते हैं बिल्कुल चार्ट के टॉप पे एक सेलिंग पैटर्न फॉर्म हुआ है, इसको कहते हैं evening star. According to this यदि इस कैंडल का लो ब्रेक होता है 1261 का लो ब्रेक होता है तो यहाँ से क्या होगा, गिरावट देखने को मिल सकती है। स्लोली ये 1230 से 1220 तक का लो दिखा सकता है। एसएल की बात करेंगे तो इस कैंडल का हाई ये क्या होगा, ये होगा एसएल। ओके, तो एक्सिस बैंक को भी आप लोग रार पे रख सकते हैं। दोस्तों यहाँ जो भी हमने बताया है कोई भी टिप्स रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, मुझे जैसा लगा मैंने आपको बताया। आपको ट्रेड करना होगा तो खुद के एनालिसिस के अकॉर्डिंग ट्रेड कीजिए। आशा करते हैं आज की वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल न्यू है तो सब्सक्राइब भी कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।